नमस्कार आज इस वीडियो में लोकी के जूस से हमारे श्रीर में क्या-क्या फायदे हैं बताएंगे लोकी में विटामिन C, विटामिन K और केलशिम पाया जाता है और फाइवर ज्यादा होता है लोकी में कलोरी बहुत कम होती है लोकी में 22 परतिशत पानी पाया जाता है लो बलड प्रेशर लोकी के जूस के सेवन से बलड प्रेशर सहीतरी के सिनिंतरिद होता है लोकी के जूस को डेली सेवन से बीपी की समस्या भी खतम हो जाती है डाइब बीटीज लोकी का जूस डेली सेवन से डाइब बीटीज की समस्या भी खतम हो जाती है लोकी के जूस में फा जैसे हमारे चेहरे पर फुल्सी, दाग, धब्बे होते हैं, उन्हें लोगों को भी लोकी के जूस का सेवन करना चाहिए। एसिडिटी, लोकी का जूस डेली सेवन से एसिडिटी की समस्या को भी खतम करता है। एसिडिटी के मरीज ZOOS का सेवन करना चाहिए। पिसाम में जलन, पेट में जलन, लोकी का जूस पेट से समन्दी को सभी बिमारियों के लिए फाइदे बन्द है। हाड बलोकेश, हाड के मरीज को भी डेली लोकी के जूस का सेवन करना चाहिए। दिल से सबंधी कोई भी समशा हो, उन्हें लोकी के जूस का सेंउन्ट करना चाहिए, लोकी का जूस हाड़ को तंदूरुस रखने में वैटाप्युन योगदान देता है मोटापा लोकी का जूस हमारे वजन को कम करने में मदद करता है जीन लोगों का वजन ज्यादा है उन्हें खाली पेट सुबह खाली लोकी का जूस पीना चाहिए stress जीन लोगों को ज्यादा काम की tension और घरिलू tension होती है उने भी लोकी के जूस का सेवन करना चाहिए लोकी का जूस हमारे माइंड की मासपेसियों को सही नहींतरित करता है लोकी का जूस हमारे शरीर में उर्जा परदान करता है लिवर लोकी का जूस लिवर के मरीज को भी डेली सेवन करना चाहिए लोकी का जूस हमारे लिवर को भी ठीक करता है सुगर लोकी का जूस सुगर के मरीज को भी सेवन करना चाहिए लोकी के जूस में सुगर नहीं होती जो सुगर के मरीजों के लिए फायदेवन्द है आईए अब बताते हैं लोकी का जूस कैसे बनाए एक लोकी ले और उसके छिलके को उतारे और फिर उसके छोटे छोटे पीश करकर मिक्षर गरंडर में डालें और जूस बनाएं लोके का जूस बनते ही तुन सेवन करना चाहिए उसे रखे नहीं जदा समय रखने के बाद सेवन से हमारे शरीर में हानी कर सकता है आज इस वीडियो में इतना ही हैल सेजुड़ी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें